Hello guys, welcome back to my channel Study World Technology. और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एजुकेशन सेक्टर के अंदर NCTE सर्टिफिकेट को लेकर कि NCTE सर्टिफिकेट के क्या फ़ायदे हैं, आपको इसका क्या बेनिफिट मिलेगा और इसको कैसे ऑनलाइन आपको बनवाना है, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो दोस्तों, अगर आपने अपनी लाइफ में कोई भी बैचलर ऑफ एजुकेशन यानी B.Ed, मास्टर ऑफ एजुकेशन यानी M.Ed या फिर डिप्लोमा कोर्सेज जो कि डीएलडी कोर्सेज एजुकेशन से रिलेटेड आपने किसी भी कॉलेज, यूनिवर्सिटी और इंस्टीट्यूट से कंप्लीट किए हैं, मीन्स NCTE अप्रूव्ड कॉलेजों से आपने अपना मास्टर डिग्री या फिर अपना बैचलर डिग्री या फिर अपना डिप्लोमा कोर्सेज अप्रूव्ड किए हैं, तो आपको NCTE के द्वारा एक सर्टिफिकेट ज़रूर बनवाना होता है। तो ये सर्टिफिकेट आपको तभी मिलेगा जब आपका कॉलेज यूनिवर्सिटी आपका NCTE से अप्रूव्ड होगा। तो कैसे आपको ये सर्टिफिकेट बनवाना है, इसके फ़ायदे क्या हैं और क्यों बनवाना ज़रूरी है, सब कुछ आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले बात आती है आपको इस सर्टिफिकेट की ज़रूरत क्या है। तो आपने पूरे देश में कहीं से भी अगर आपने अपनी क्वालिफिकेशन कंप्लीट की हो एजुकेशन सेक्टर के अंदर, तो एजुकेशन टीचिंग से रिलेटेड आपको ये सर्टिफिकेट लेना ज़रूरी है, क्योंकि ये एक प्रकार का एनओसी होता है। ये लेना आपको बहुत ज़रूरी है। बिना इस सर्टिफिकेट के आप किसी भी गवर्नमेंट या प्राइवेट सेक्टर के अंदर आप अप्लाई नहीं कर सकते। तो ये सर्टिफिकेट आपको डिप्लोमा कोर्सेज, बैचलर कोर्सेज या फिर मास्टर कोर्सेज कंप्लीट होने के बाद ये सर्टिफिकेट आपको ज़रूर बनवाना है, तभी आप गवर्नमेंट और प्राइवेट सेक्टर के अंदर अप्लाई कर सकते हैं। अब इस सर्टिफिकेट के बेनिफिट क्या हैं वो भी मैं आपको बताऊँ। ये एक ऐसा ऑनलाइन सर्टिफिकेट है, अगर ये सर्टिफिकेट आपको मिल जाता है तो इसका मीन्स ये है जिस कॉलेज, इंस्टीट्यूट, यूनिवर्सिटी से आपने डिप्लोमा, डिग्री या मास्टर किया हुआ है वो बिल्कुल फेक नहीं है। इस सर्टिफिकेट के बन जाने से आपका वेरिफिकेशन आसानी से हो सकता है। तो दोस्तों 2019 से इस सर्टिफिकेट को आप ऑनलाइन घर बैठे ही बनवा सकते हैं, इसके लिए कोई चार्जेबल नहीं है। तो दोस्तों अगर आपने B.Ed, M.Ed या फिर डिप्लोमा कोर्सेज यानी एजुकेशन सेक्टर से रिलेटेड कोई कोर्सेज किया हुआ है, काफ़ी कोर्सेज आपके आते हैं इसके अंदर, तो आपने कोई भी कोर्सेज कंप्लीट कर दिया है तो आपको कैसे ये सर्टिफिकेट बनवाना है, तो उसके लिए आपको मार्कशीट के साथ ये सर्टिफिकेट ज़रूर चाहिएगा, तभी आप गवर्नमेंट सेक्टर या प्राइवेट सेक्टर के अंदर फ्यूचर में अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ कि कैसे आप अपने सर्टिफिकेट के लिए ऑनलाइन ही घर बैठे अप्लाई कर सकते हैं। और ये सिर्फ उन बच्चों के लिए है जिन्होंने अपना diploma, BEd, MEd, DLD clear कर लिया है, वही इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि ये सिर्फ एजुकेशन सेक्टर के रिलेटेड ही है। तो ये आप जिसने एजुकेशन सेक्टर के अंदर अपना कोर्सेज कंप्लीट किया है वही इस फॉर्म को फिल करे और इसके लिए अप्लाई करके अपना सर्टिफिकेट ले सकते हैं। तो इस सर्टिफिकेट को ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए आपको ब्राउज़र ओपन कर लेना है। आप ये काम मोबाइल के अंदर भी कर सकते हैं। ब्राउज़र के यूआरएल में टाइप करना है आपको NCTE की मेन वेबसाइट जो कि N C T dot G O V dot in, इसका यूआरएल मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहाँ पे क्लिक करके इस वेबसाइट पे आ सकते हैं। तो देखिए मैं NCTE की मेन वेबसाइट पे आ चुका हूँ।
अब आपको अपना NCTE certificate apply करने के लिए जाना कहाँ पे है, आपको स्क्रॉल डाउन करना है। साथ ही आप टॉप से अपनी लैंग्वेज भी चेंज कर सकते हैं, इंग्लिश और हिंदी अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। तो स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको ई सेवाओं के अंदर एक ऑप्शन मिलेगा जो कि है OTPRMS शिक्षक छात्र पंजीकरण पोर्टल। आपको इस पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आप नेक्स्ट पेज पे आ जाएंगे जो कि है NCTE का Login पेज, जो कि आपको यहाँ पे अपना Login करना होगा। अगर आपने पहले यहाँ पे Login किया हुआ है यानी national council for teacher education के रिलेटेड आपको OTPRMS एक सर्टिफिकेट आपको यहाँ पे इशू होगा, जिसके लिए सबसे पहले आपको यहाँ Login करना होगा। अगर आपने Login किया हुआ है तो आप यहाँ Login कर सकते हैं, फॉरगेट कर सकते हैं अपने पासवर्ड को। अदरवाइज आपने रजिस्टर नहीं किया तो रजिस्टर नाउ के ऑप्शन पे क्लिक कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं रजिस्टर नाउ के ऑप्शन पे क्लिक कर लेता हूँ। नेक्स्ट स्टेप में देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपको सबसे पहले फिल करना होगा अपना नेम, यानी आपका जो फुल नेम है, आपकी मार्कशीट के अंदर जो आपका नेम है, जो आपकी यानी डिप्लोमा और ग्रेजुएशन सर्टिफिकेट के अंदर आपका जो नेम है वो आपको यहाँ पे फिल करना है। आपको करेक्ट डिटेल यहाँ पे फिल करनी है, आपको यहाँ पे कोई यहाँ पे प्रॉब्लम नहीं करनी है, कोई मिस्टेक नहीं करनी है। तो करेक्ट डिटेल यहाँ पे नेम, अपना डेट ऑफ बर्थ फिल कीजिएगा, अपना मोबाइल नंबर फिल कीजिएगा, अपना ईमेल आईडी फिल कीजिएगा जो आपका वर्किंग है। आप यहाँ पे वर्किंग ईमेल आईडी और नंबर ही दीजिएगा। यहाँ पे वर्किंग ईमेल आईडी नंबर देने के बाद आपको देखिए जो कैप्चा हो रहा है उसको फिल करना है और फिल करने के बाद रजिस्टर के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे रजिस्टर के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आप नेक्स्ट स्टेप पे आ जाएंगे। नेक्स्ट स्टेप पे आपको देखिए आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे नहीं, आपके यहाँ पे ईमेल आईडी की पे एक ओटीपी जाएगा। तो आपको अपने ईमेल आईडी को ओपन करना है और उस पर जो ओटीपी आया है उसको यहाँ पे ओटीपी के ऑप्शन पे फिल करना है और फिल करने के बाद आपको सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे नेक्स्ट स्टेप पे आपको यहाँ पे अपनी इन्फॉर्मेशन देनी होगी, अपनी पर्सनल डिटेल आपको यहाँ पे फिल करनी होगी। नेम आपका पहले से फिल होगा। अब आपको यहाँ पे अपना फादर्स नेम की यहाँ पे फिल करना है जो आपके डॉक्यूमेंट पे मेंशन है। जो डॉक्यूमेंट पे मेंशन है वही आप यहाँ पे फिल करना है। तो यहाँ पे फादर्स नेम दीजिएगा। उसके बाद मदर्स नेम ऑप्शनल है, आप चाहे दे सकते हैं, अदरवाइज कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो मैं यहाँ पे मदर्स नेम भी दे देता हूँ। साथ में आपको यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ पहले से ही मेंशन होगी। जेंडर सेलेक्ट करना है आपका, मेल है या फीमेल है। जेंडर सेलेक्ट करने के बाद आपको अपनी कैटेगरी सेलेक्ट करनी है। आप जनरल के कैटेगरी से आते हैं, ओबीसी से, एससी, एसटी से। कैटेगरी सेलेक्ट करने के बाद अब आपको यहाँ पे अपना पैन नंबर देना होगा। ये आपका ऑप्शनल डॉक्यूमेंट है, आप यहाँ पे चाहे अपनी पैन नंबर दे सकते हैं, ये ऑप्शनल डिटेल होगी आपकी, या फिर आधार नंबर आपको यहाँ पे अगर आपके पास है तो आप दे सकते हैं, अदरवाइज आप इसको इस ऑप्शन को स्किप कर सकते हैं। इसके बाद आपको स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद देखिए यहाँ पर आपको देना है अपना एड्रेस डिटेल। जो आपका प्रेजेंट एड्रेस है उसकी डिटेल आपको यहाँ पे फिल करनी है, क्योंकि इसी एड्रेस पे आपका जो सर्टिफिकेट बनेगा वो आपका इशू होगा। तो आपको यहाँ पे अपना कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन जो कि आपका प्रेजेंट इन्फॉर्मेशन यानी प्रेजेंट एड्रेस है वो आपको फिल करना है। इसमें आपका हाउस नंबर आ जाएगा, आपका स्ट्रीट आ जाएगा, डिस्ट्रिक्ट आ जाएगा, सिटी आ जाएगा, स्टेट आ जाएगा। यहाँ पे मोबाइल नंबर और आपकी ईमेल आईडी पहले से ही यहाँ पे एंटर होगी। तो जल्दी से मैं अपने यहाँ पे डिटेल फिल कर लेता हूँ। डिटेल फिल करने के बाद आपको स्क्रॉल डाउन करना है। अब यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप में जो हमारी यहाँ पे डिटेल फिल होगी वो होगी है टीचर एजुकेशन प्रोफाइल, यानी आपने टीचर रिलेटेड जो कोर्स किया है, यानी आपने डिप्लोमा किया है, बैचलर किया है, फिर मास्टर किया है, उसकी डिटेल आपको यहाँ पे फिल करनी होगी और साथ में उसकी एक स्कैन कॉपी भी आपको यहाँ पे अपलोड करनी होगी, यानी फाइनल ईयर की मार्कशीट की स्कैन कॉपी आपको यहाँ पे अपलोड करनी होगी। तो देखिए यहाँ पे आपकी जो स्कैन कॉपी की जो साइज़ रखना है वो आपको रखना है पचास के बी से वन एम बी की फ़ाइल आपको ले सकते हैं, P D F J P G file आप ले सकते हैं। इसके बाद देखिए यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है नेम ऑफ कोर्सेज, यानी जो आपने डिग्री की है उसमें काफ़ी कोर्सेज आपको यहाँ पे मिल जाएंगे, जिसमें कि आपका M.Ed है, B.Ed है, अपना डिप्लोमा कोर्सेज है, जो भी एजुकेशन सेक्टर के अंदर कोर्सेज है जो NCTE से अप्रूव्ड है वो आपको यहाँ पे शो कर जाएंगे। तो जल्दी से मैं आप सारी information one by one fill कर लेता हूँ। तो इसमें पहली इन्फॉर्मेशन जो फिल करनी है नेम ऑफ डिग्री या कोर्सेज, यहाँ पे जो भी कोर्सेज आपने किया है, डिप्लोमा किया है, B.Ed किया है, M.Ed किया है, वो सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद मोड सेलेक्ट करना है, डिस्टेंस से किया है या फिर रेगुलर, तो यहाँ पे रेगुलर सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद नेम ऑफ इंस्टीट्यूट, किस इंस्टीट्यूट से आपने किया है, यूनिवर्सिटी से किया है या फिर कॉलेज से किया है, उसका नाम आपको यहाँ पे दे देना है। मैंने उसका नाम दे दिया है। इसके बाद एड्रेस देना है उस इंस्टीट्यूट का या यूनिवर्सिटी का, जो भी आपका एड्रेस है। यहाँ पे मैं देता हूँ, मैंने यूनिवर्सिटी से किया था, यूनिवर्सिटी का यहाँ पे एड्रेस दे देता हूँ। साथ में कि ये इंस्टीट्यूट या आपका कॉलेज या आपका जो आपकी आपका यूनिवर्सिटी है किस स्टेट के अंदर आता है उस स्टेट का नाम दे देता है। इसके बाद डिस्ट्रिक्ट दे देना है। इसके बाद किस इंस्टीट्यूट जो आपका कॉलेज है किस यूनिवर्सिटी से एफिलिएटेड है उसका नाम यहाँ पे दे देना है। इसके बाद ईयर सेशन कब स्टार्ट हुआ था, एंड कब हुआ था, आपका एनरोलमेंट ईयर कब है, साथ में आपका पासिंग ईयर कब है वो आपको यहाँ पे दे देना है। इसके बाद टोटल मार्क्स कितने आए हैं अपनी जो आपकी डिग्री, डिप्लोमा और मास्टर कोर्स में टोटल मार्क्स कितने हैं, कितने आपने गेन किए हैं और परसेंटेज आपकी क्या बनी है वो आपको यहाँ पे दे देनी है। इसके बाद आपको फाइल सेलेक्ट करनी है। फाइल आप P D F, J P G और पी एन जी फाइल आपको यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। साइज आपका पचास के बी से लेके वन एम बी तक रह सकता है। तो मैं जल्दी से अपनी फ़ाइल को यहाँ पे अपलोड कर देता हूँ। तो देखिए मैंने अपनी यहाँ पे यहाँ जो मैंने डिग्री की फ़ाइल है यहाँ पे अपलोड कर दी है B.Ed के लिए, और फिर ऐड के ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ। ऐड के ऑप्शन पे क्लिक करते ही देखिए जो मेरी टीचर एजुकेशन प्रोफाइल है वो यहाँ पे अपलोड हो गई है। अभी देखिए यहाँ पे साथ में आप और भी अपनी प्रोफाइल अपलोड कर सकते हैं। अगर आपने B.Ed के साथ M.Ed की हुई है तो आप उसकी भी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे ऐड के ऑप्शन पे क्लिक करके ऐड कर सकते हैं सेम तरीके से। तो यहाँ पे मैंने B.Ed की हुई है तो मैं यहाँ पे B.Ed ही मैंने अपलोड किया है। इसके बाद स्क्रॉल डाउन करता हूँ। स्क्रॉल डाउन करने के बाद मुझे यहाँ पे अदर एजुकेशन क्वालिफिकेशन डिटेल डालनी है, जिसमें टेंथ से रिलेटेड हमें अपने यहाँ पे इन्फॉर्मेशन डिटेल फिल करनी है, जिसमें आपको नेम ऑफ इंस्टीट्यूट डालना है, किस स्कूल से आपने अपना टेंथ की पास आउट किया था और वो स्कूल किस से एफिलेटेड है, किस यूनिवर्सिटी से एफिलेटेड है, उसका नाम यहाँ पे डाल देना है। सेम आपका पासिंग ईयर क्या है, आपका टोटल मार्क्स कितने गेन किए हैं आपने। अगर आपका ग्रेडिंग सिस्टम है तो आप ग्रेडिंग सिस्टम के हिसाब से टोटल मार्क्स टेन लिखिए, मार्क्स ऑब्टेन कितने हुए हैं आप वो उसको फिल कीजिएगा, कितनी परसेंटेज आई है उसकी परसेंटेज डाल दीजिए हिसाब से, और फिर आप अपनी जो फाइल है, जो टेंथ की मार्कशीट की फाइल है वो आप यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। सेम साइज रहेगा यहाँ पे भी आपके पीडीएफ और जेपीजी फाइल का।
पचास के बी से लेकर आप वन एम बी तक की फ़ाइल यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। इसके बाद सेव के ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा। तो देखिए मेरी टेंथ की इन्फॉर्मेशन भी यहाँ पे सक्सेसफुली यहाँ पे सेव हो चुकी है। इसके बाद स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पे आप देखिए मुझे अपना फ़ोटो अपलोड करना है और अपना सिग्नेचर। फ़ोटो जो अपलोड करना है उसका साइज़ हमारा बीस के बी से लेकर हमारा पचास के बी के बीच में होना चाहिए। साथ में जो हमारा सिग्नेचर का साइज़ होना चाहिए वो दस के बी से लेकर बीस के बी के बीच में होना चाहिए। फाइल हमारी पीडीएफ या जेपीजी फॉर्म में होनी चाहिए। तो देखिए मैंने जल्दी से अपना फ़ोटो भी अपलोड कर दिया है और जल्दी से मैं अपना यहाँ पे सिग्नेचर भी अपलोड कर लेता हूँ। सिग्नेचर अपलोड करने के बाद आप देखिए यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना है और जो कैप्चा आपको शो कर रहा है वो कैप्चा यहाँ पे आपको फिल कर लेना है। राइट कैप्चा फिल करने के बाद आपको एक बार अपनी एप्लीकेशन को अच्छे से चेक कर लेना है, कोई आपने प्रॉब्लम या मिस्टेक नहीं की है तो उसको चेक करने के बाद आपको सिंपल सबमिट एप्लीकेशन के ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। जैसे सबमिट एप्लीकेशन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपका रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा। आपको देखिए यहाँ पे शो कर रहा है रजिस्ट्रेशन कंप्लीट, आपका कंफर्मेशन कंप्लीट हो चुका है। आप इसका प्रिंट आउट भी निकाल सकते हैं या इसकी पीडीएफ फाइल सेव कर लीजिए आप इसकी रजिस्ट्रेशन फॉर्म की। यही आपको यहाँ से लॉगिन क्रेडेंशियल आपके यहाँ पे बनेंगे जिसमें आपका रजिस्ट्रेशन नंबर होगा जो कि आपकी आपकी ईमेल आईडी होगी, आपका पासवर्ड आपको यहाँ पे शो करेगा। तो देखिए यहाँ पे आपको शो कर रहा है आपका नेम है इसके अंदर मेंशन आपका रजिस्ट्रेशन फॉर्म के अंदर, साथ में आपका देखें यहाँ पे शो करेगा आपका mobile number, registration number show करेगा, डेट ऑफ बर्थ शो करेगा, लॉगिन आईडी रहेगी आपकी और पासवर्ड रहेगा। तो इनको आपको सेव कर लेना है और दोबारा से आपको क्लिक करना है क्लिक here for login के ऑप्शन पे, क्योंकि हमें दोबारा लॉगिन करना है यहाँ पे अपने इस पोर्टल के अंदर। लॉगिन करने के बाद आपको अपनी जो सर्टिफिकेट के लिए आपको अप्लाई करना है। ये सिर्फ रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस था, तो मैं यहाँ पे क्लिक here to login के ऑप्शन पे क्लिक कर लेता हूँ। जैसे क्लिक here to login के ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ तो मैं लॉगिन पोर्टल के ऑप्शन पे आ जाता हूँ। यहाँ पे मुझे अपना यूज़र नेम, जो कि यूज़र नेम में हमें अपनी ईमेल आईडी डालनी होगी और फिर पासवर्ड दे देना है जो कि रजिस्ट्रेशन फॉर्म पे मेंशन था। तो जो पासवर्ड यहाँ पे देना है, पासवर्ड देने के बाद लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ मैं अपनी NCTE के डैशबोर्ड के ऊपर एंटर हो जाऊँगा। यहाँ पे देखिए आपको स्क्रीन पे ही शो करेगा जो आपकी एजुकेशन रिलेटेड आपकी डिटेल है, यानी आपकी बैचलर, आपने जो फॉर्म फिल किया था बैचलर डिटेल, डिप्लोमा डिटेल या मास्टर डिटेल, वो आपको यहाँ पे शो करेगी। अब आपको यहाँ पे इसको वेरिफिकेशन के लिए भेजना है, तो इसके लिए सबसे पहले आपको अपनी प्रोफाइल को फ्रीज करना होगा। बिना फ्रीज किए हुए आप अपने इस प्रोफाइल को वेरिफिकेशन के लिए नहीं भेज सकते। जब आपकी एप्लीकेशन ये आपकी फ्रीज हो जाएगी उसके बाद ही आप इसका वेरिफिकेशन के लिए भेज सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे साइड में एक ऑप्शन मिलता है click here to freeze profile, इस पर क्लिक करके हमें अपनी प्रोफाइल को फ्रीज कर लेना है। तो देखिए जैसे ही मैं click here to freeze profile के ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ, नेक्स्ट स्टेप पे हमें ये प्रोफाइल के ऑप्शन पे ले जाता है। यहाँ पे आपको अपनी प्रोफाइल की डिटेल चेक कर लेनी है, स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको एक बार डिस्क्लेमर यानी टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना है। उसके बाद जैसे एक्सेप्ट करने के बाद क्लिक करना है आई फ्रीज प्रोफाइल डिटेल्स के ऑप्शन पे। क्लिक करने के बाद एक पॉपअप आएगा, पॉपअप को ओके कर लीजिएगा। ओके करने के बाद दोबारा से आपके पास एक पॉपअप आएगा, उसको आप यहाँ पे ओके कीजिएगा। ओके करने के बाद नेक्स्ट स्टेप पे देखिए आपको यहाँ पे शो होगा आपकी क्वालिफिकेशन। तो आप यहाँ पे क्वालिफिकेशन को ऐड भी कर सकते हैं, एडिट भी कर सकते हैं। तो प्रोफाइल को चेक करने के बाद आपको स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद अगेन आपको डिस्क्लेमर यानी जो टिक बॉक्स है, चेक बॉक्स पे क्लिक करना है। चेक बॉक्स पे क्लिक करने के बाद आपको क्लिक करना है फ्रीज क्वालिफिकेशन डिटेल। तो मैं अपना फ्रीज क्वालिफिकेशन डिटेल पे क्लिक करता हूँ। इसके बाद एक पॉपअप जनरेट होगा, पॉपअप को अच्छे से रीड कीजिएगा। इसके बाद आप कोई डिटेल एडिट नहीं कर सकते। तो अब मैं ओके के ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ। जैसे ही ओके के ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ, नेक्स्ट स्टेप में देखें यहाँ पे मेरे को एक पॉपअप अगेन जनरेट होगा जिसमें मेरा शो होगा डेटा फ्रीज सक्सेसफुली। इसके बाद मैं ओके के ऑप्शन पे क्लिक कर लेता हूँ। जैसे ही मैं ओके के ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पे मेरी प्रोफाइल यानी डेटा मेरा फ्रीज हो चुका है। अब मुझको सिंपल अपनी जो सर्टिफिकेट के लिए अपनी जो वेरिफिकेशन के लिए भेजना है, सबमिशन करना है, इसके लिए देखिए देखिए यहाँ पे आपको शो करेगा कि यहाँ पे आपको जो वेरिफिकेशन करानी है, आप अपनी आप जो डिटेल है वगैरह नोटिफिकेशन शो होगा, आप अच्छे से रीड कर लीजिएगा। इसके बाद आप अपनी कोई एडिट नहीं कर सकते, तो आपको करेक्ट डिटेल यहाँ पे फिल करनी होगी। इसके बाद देखिए यहाँ पे एक डिस्क्लेमर होगा, यानी आपको एक टर्म एंड कंडीशन यहाँ पे एक्सेप्ट करनी है। एक्सेप्ट करने के बाद आपको सबमिट एप्लीकेशन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप सबमिट ऑप्शन एप्लीकेशन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, आपको यहाँ पे शो करेगा एक मैसेज कि आपकी जो एप्लीकेशन है वो सक्सेसफुली सबमिट हो चुकी है। अब आपकी जो सबमिट एप्लीकेशन है वो आपके डैशबोर्ड पे शो करेगी कि वो आपका जो स्टेटस है वो क्या है। आप अपने डैशबोर्ड पे जाके अपने स्टेटस को चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से मैंने अपनी जो NCTE की सर्टिफिकेट के लिए एप्लीकेशन को ऑनलाइन यहाँ पे मैंने अप्लाई कर दिया है, वेरिफिकेशन के लिए मैंने यहाँ पे सेंड कर दिया है। अब ये सर्टिफिकेट कब मिलेगा, तो देखिए मैं डैशबोर्ड पे जाके आपको दिखा देता हूँ। डैशबोर्ड पे देखिए जैसे मैं जाता हूँ, यहाँ पे जब पहले मेरा यहाँ पे लिख रहा था एप्लीकेशन फ्रीज यानी मेरी प्रोफाइल फ्रीज का ऑप्शन आ रहा था। अब देखिए यहाँ पे आ रहेगा वेरिफिकेशन पेंडिंग। आज से जब मैंने अप्लाई किया है उससे पाँच से सात दिन के अंदर ये जो मेरी एप्लीकेशन है, मैंने सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई किया है, ये मेरा बन के रेडी हो जाएगा। और इसका डाउनलोड का ऑप्शन यानी प्रिंट का ऑप्शन भी मेरे को यहीं पे शो करेगा, यानी वेरिफिकेशन पेंडिंग की जगह अब मेरा यहाँ पे प्रिंट का ऑप्शन आ जाएगा। तो फाइव से सेवन डेज वेट करने के बाद यहाँ पे आपको प्रिंट का ऑप्शन मिलेगा, तो आप यहाँ से अपनी जो एप्लीकेशन है उसका सर्टिफिकेट का प्रिंट डाउनलोड कर सकते हैं और उसको किसी भी गवर्नमेंट सेक्टर या प्राइवेट सेक्टर के अंदर यूज कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको सर्टिफिकेट दिखा भी देता हूँ। सर्टिफिकेट कुछ आपको जो स्क्रीन पे शो होगा कुछ इस तरह का आपका सर्टिफिकेट जो प्रिंट आप निकालेंगे वो कुछ इस तरीके से आएगा। इसमें देखिए आपको सर्टिफिकेट में आपको जो NCTE का आपका एड्रेस होगा, ब्रांच एड्रेस होगा, वो आप आपको शो करेगा रीजनल एड्रेस। साथ में आपको यूटीडी नंबर एक शो होगा जो कि आपका यूटीईडी नंबर होगा। ये आपका एवरी स्टूडेंट के लिए डिफरेंट नंबर होगा, जिससे आपका गवर्नमेंट सेक्टर, प्राइवेट सेक्टर में कोई भी कंपनी वगैरह आपका या कोई भी एजुकेशन सेक्टर या स्कूल वगैरह वेरीफाई कर सकता है कि आपके जो सर्टिफिकेट हैं, आपने जो डिप्लोमा या ग्रेजुएशन कोर्सेज किए हैं वो आपका आपका वेरीफाइड है NCTE के थ्रू। तो इसमें आपका यहाँ पे नेम मेंशन होगा, फादर्स नेम होगा, मदर्स नेम होगा, डेट ऑफ बर्थ मेंशन होगा, फ़ोन नंबर मेंशन होगा, आपका ईमेल आईडी मेंशन होगा और आपका जो परमानेंट एड्रेस है वो मेंशन होगा। साथ में लेफ्ट साइड में देखिए, सॉरी राइट साइड में आपका फ़ोटो मेंशन होगा और आपका कैंडिडेट सिग्नेचर आपको मेंशन होगा। साथ ही में जैसे ही मैं अपने सर्टिफिकेट को यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करता हूँ तो देखिए यहाँ पे आपको मेंशन होगा, आपका नेम मेंशन होगा, फादर्स नेम मेंशन होगा और जो भी आपने कोर्स या डिग्री या जैसे B.Ed डिप्लोमा या फिर आपने M.Ed किया है वो मेंशन होगा। साथ में इंस्टीट्यूट का नेम मेंशन होगा, प्लस में आपको किसने इसको वेरीफाइड किया है उसका यहाँ पे नेम मेंशन होगा। सब कुछ आपको यहाँ मेंशन होगा, स्कैन कोड होगा, आपका डेट कब होगा, डेट मेंशन होगी, जब आपका यही सर्टिफिकेट वेरीफाई हुआ है यानी बनाया बन के रेडी हुआ है वो आपका यहाँ मेंशन होगा। आपके रीजनल डायरेक्टर के यहाँ पे सिग्नेचर मेंशन होंगे। तो इस तरीके से आप अपने सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई कर सकते हैं ऑनलाइन। ये बिल्कुल फ्री है, फ्री ऑफ कॉस्ट है। फाइव से सेवन डेज में ये बन के रेडी हो जाता है। अगर कोई रीज़न होता है जिससे कि आपका जो आपने डेट को अप्लाई किया है उससे फाइव से सेवन डेज हो जाते हैं, उस टाइम में आपका सर्टिफिकेट नहीं बना है, तो इस केस में आपको क्या करना है, देखिए स्क्रीन पे मैंने आपको कुछ नंबर दिए हैं। यहाँ पे एवरी रीजनल जोन के लिए अलग-अलग नंबर और मेल आईडी है, तो आप अपने रजिस्टर मोबाइल नंबर से कॉल कर सकते हैं या फिर अपनी रजिस्टर ईमेल से आप मेल कर सकते हैं कि सर हमारे जो अपने NCTE का सर्टिफिकेट आपने अप्लाई किया है वो अब तक बन के रेडी नहीं हुआ है, उससे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो ये नंबर आपको मेंशन किए हुए हैं मैंने स्क्रीन पे, तो आप इनसे कांटेक्ट कर सकते हैं या फिर इनको मेल कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से ही आप अपने NCTE के सर्टिफिकेट के लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। साथ ही इस वीडियो को अपने फ्रेंड के साथ शेयर करना ना भूलें। अगर आपको कोई प्रॉब्लम आ रही है फॉर्म को फिल करते वक्त, कोई जानकारी चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं या फिर हमारे इंस्टाग्राम पेज पर आप हमको मैसेज कर सकते हैं। Thank you.